यहां पर आज इस वीडियो में आपको 10 ऐसे इलेक्टिक स्कूटर के बारे में जन खरी देने वाले हैं, जो कि सबसे ज़्यादा रेंज देती है, यानि कि एक बार इस इलेक्टिक स्कूटर को चार्स करके आपस ज्यादा ज्यादा दूरी तेह कर सकते हैं, ऐसे 10 इलेक्टिक के अंदर भी देखने को मिल जाएगी हो सकता है कुछ इलेक्टिक स्कूटर को पहले से यूज भी कर रहे होंगे तो अगर आप इस समय को को इलेक्टिक स्कूटर खरीना चाहते हैं तो इस वीडियो कंप्रीट पूरा जरूर देखिएगा लेकिन उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट चैनल पर लिवा रहे हैं चैनल को सब्सक्काइब जरू करें जिसे के कोई भी अपडेट आपसे मिसना हो तो यहां पर इस वीडियो इसमें मोटर 4.4 किलोवाट लगी हुई है यहां इसके चारज होने में 7 सब्सक्राइब होने में 75 km और चार्ज यारि 55 km का रिंज देती है तो इसके फीचर्स की बातकरित इसमें आपको फीचर्स काफी अच्छा मिल जाते हैं स्मार्टफोन कनेक्टिविटी मिल जाता है फुली डिश्टामीटर दिया गया है LED हेडलेम सेटप मिल जाता है बूट स्पेस भी दिया गया है USB सॉकेट मिल जाता है मुवाइल फोन चार्ज करने के लिए और इसमें रिवर्स मूड भी दिया गया है तो अगर इसके प्राइसिंग के बात करें तो इसका एक्स रूम दिलिम प्राइस 1,777,000 रुपीज यानि की 1,777,000 रुपीज तक है और ये सभी मैं प्राइस यहां पे एक्स रूम बताऊंगा और प्राइस थोड़ी सी जादा हो सकती है इसके लाव अलग-अलग श्टेट में इसकी प्राइस भी अलग-अलग थोड़ी बहुत देखने की मिलती है कहीं पे 2,000 सस्ता और कहीं पे 2,000 महंगा भी मिल जाता है तो इस लिश्ट में जो 9th नमर पे है वो एथर कंपनी की आने वाली 450X है जिसमें कमपनी आपको चार कर देती है इसकी डिजानिंग काफी अच्छी लगती है तो इसमें जो मोटर दिया गया है 6 kWh की मिल जाती है बैटरी इसमें 2.9 kWh का लिथियम बैटरी मिल जाती है जो चार्ज जोने में 5 आउर्स का टाइम लेती है तो इस एक बार फुल चार्ज होने पर 85 km यान की 85 km पर चार्ज का रिंज देती है तो इसकी जो टॉप स्मीड है 80 km पर आवर देखने को मिल जाती है फीचर की बात करें इसमें फीचर आपको अच्छे मिल जाते है LED Headlamp Setup मिल जाता है टच स्क्रीन डेसबोर दिया गया है मुवाइल के नेक्टिवेटी के साथ मिल जाती है बूटी स्पेस दिया गया है हलाग इसमें लेडी फूट रेज देखनी को नहीं मिलता है प्राइस की बात करें तो इसका जो प्राइस है जो कि इसका दिल्ली का प्राइस है बागी पूने वेंगलोर में थोड़ी सी महंगी जरूर मिलती है तो इस लिस्ट में जो एड़त नमर पर है वो बजास कंपनी की आने वाली चेतक है जिसमें कंपनी टोटल 6 क्लर आप्शन देती है और इसमें आपको मेटल की बॉड़ी देखनीक मिल जाती है तो इसमें जो बैटरी लिथे माइन बैटरी मिल जाती है जो की फूल चार्ज होने में 5 आवर्स का टाइम लेती है फ्रंट में गलोब बॉक्स दिया गया है जहां पे कुछ समान को अब रख सकते हैं राउंड सेप का डिश्टर मीटर मिल जाता है जो की काफी प्रीमियर राइडिंग मोट्स दिया गया है तो एकर इसके प्राइसिंग की बात करें तो इसमें दो वारियंट मिल जाता है किलोवाट की मिल जाती है और इसमें 2.5 किलोवाट आवर की पोर्टेबल बैटरी दी गई है यानि कि इसके बैटरी को निकाल कर आप घर पे भी चार्ज कर सकते हैं यह फूल चार्ज होने में इसकी बैटरी 4-5 आवर यानि की 4-5 गंटी का समय लेती है और एक बार चार्ज होने पर 90-120 किलोमेटर यानि की 90 से लेकर 120 किलोमेटर पर चार्ज का रेंज देती है तो इसके जो टॉप सीड है 60 किलोमेटर पर आवर किया है इसके फीचर्स की बात करेत इसमें 3 राइडिंग मूर्स मिल जाते हैं LCD डिस्प्ले दिया गया है एंटी थेप्ट अलाम मिल जाता है LED हेड्लेम सेट अप दिया गया है तो इसके प्राइजिंग की बात करेत इसका एक्स रूम दिल्ली का प्राइस इस लिश्ट में जो 6 नमर पर है वह बैंलिंग और जिसमें कमपनी 3 कलर आप्सन देती है इसमें मोटर 2.5 किलो वाट की लगी हुई है और बैटरी 72 बोल्ट लेथियम आइड पोर्टेबल बैटरी मिल जाती है जिसके बैटरी चार्ज होने में 4 आवर्स का टाइम लेती है और एक बार चार्ज होने पर 120 किलो मीटर पर चार्ज का रेंज भी देती है तो इसके जो टॉपे सीड है 60 किलो मीटर पर आवर की है फीचर्स की बात करें तो फोर राइडिंग मोट्स दिये गया है यस भी सॉकेट मिल जाता है डिस्क ब्रिक लगा हुआ है डिश्टर स्प कंपनी की ऑप्टिमा है जो कि इसका एचेक्स वेरियंट है और डूल बैटरी के साथ यह ज्यादा रेंज देती है जिसमें आपको चार आप्सन देखने की मिल जाएगा मोटर 5.5 किलो वाट की लगी हुए है और 51.2 बोल्ट की डूल बैटरी मिल जाती है जिसके बैटरी च बैटर मिल जाता है रिमोट लॉक दिया गया है और फ्रन्ट में ग्लोब बोक्स भी आपको देखने को मिल जाएगा प्राइस के बात के इसका एक्स्ट्रूम दिली का प्राइस 58,980 यानि की अन्ठाव जाए 900 सीरियू पैता आगा है तो इस लिस्ट में जो फूर्थ नमर अकिनावा कंपनी की आई फ्रेस प्लस है जिसमें तीन क्लोड आप्सन आपको मिल जाएगा मोटर इसमें 2.5 किलोवाट की लगी हुई है और 3.3 किलोवाट आवर की लीथियम बैटरी मिल जाती है तो इसके बैटरी फूल चार्ज होने में 5 आवर से आनकी 5 घंटे के समय ले है सेफटी के तोर पे डिश्टर मीटर दिया गया है जिसमें मोईल किनेक्टिवेटी मिल जाती है और फ्रंट में गलोब बॉक्स भी दिया गया है प्राइस की बात के इसका एक्सरूम दिली का प्राइस 99,708 याने 99,708 होपे तक है तो इस लिस्ट में थर्ड नमर पे हीरो इलेक्टिक कंपनी की आने वाली NYX HX वेरियंट है जिसमें आपको दो कलर आप्सन देखनिक मिल जाएगा इसमें मोटर 600 वाट की बील डिसी दिया गया है और इसमें 51.2 बोल्ट की लिधियम बैटरी मिल जाती है और इसके डूवल बैटरी के साथ आपको ज्यादा रेंज म सॉकेट मिल जाएगा LED headlamp setup दिया गया है फ्रंट में bottle holder मिल जाता है और glove box भी दिया गया है और टेवल बैटरी दी गई है और split foldable seat भी यहाँ पे देखने को मिल जाती है प्राइस के बात करें इसका एक स्कूटर दिल्ली का प्राइस 62,954 यान की 22,954 तक है तो इस लिस्ट देती है मोटर इसमें 5.5 किलोवाट का IPM दिया गया है और 3.97 किलोवाट की फिक्ष्ट बैटरी मिल जाती है यानि कि इसके बैटरी को निकाला नहीं जा सकता है जिसके बैटरी फूल चार्ज होने में 6 hours का टाइम लेती है और एक बार चार्ज होने पर 181 किलो मिटर पर चा मिल जाता है 36 लीटर की बूट स्पेस मिल जाती है 7 इंच का टॉच स्क्रीन डैसबोर्ट मिल जाता है जो की Bluetooth किनेक्टिवेटी के साथ आती है जिसमें टर्न बाइटर्न नविएसन देखनीक मिल जाता है वाइस कंट्रोल दिया गया है रिवर्स मोड मिल जाता है साइड डि तो इस लिस्ट में जो पहले नमर पर है वो भी ओला के लॉंच के बाद इसको लॉंच किया गया है और यह ओला को टकर दे रही है यानि कि सिंपल कंपनी की सिंपल वन है जिसमें आपको चार कर आप्शन देखने को मिल जागा मोटर इसमें 7 किलो वाट की दी गई है और बै बैटरी देखने को मिल जाएगा एक फिक्स बैटरी है और एक रीमूव वज बैटरी है जिसके वैस्ते यह रैंल क्तिती है इसके बैटरी चार्स होंने कंट्रोल मिल जाता है रिवर्स मोड मिल जाता है और भी कई सारे इसमें आपको फीचर्स देखनी को मिल जाते हैं प्राइस की बात करें तो सिंपल वन का एक्स्ट्रूम प्राइस वन लाग टेन था होजन रूपीज यानि की एक लाग दस देर रुपे तक हैं हलाकि इसमें से ओला और सिंपल वन दो ऐसे कंपनी है जिसका आपको सोरूम से फिलाल देखनी को नहीं मिलेगा इन दो स्कूटर्स को आपको आनलाइन ही परचेस करना होगा दीरे दीरे आपको देखनी को मिल जाएंगे क्योंकि आपको हमसे ज़्यादा पता हो सकता है क्योंकि आप कई सारे अलग अलग वीडियो देखते हैं तो वहां से आप जनकारी ले सकते हैं मैंने अपने इसाफ से जितनी भी जनकारी थी सबसे ज़्यादा रेंज देने वाले